कोरोना से डरो नहीं, सिर्फ सावधान रहो। ABP Ganga सभी दर्शकों से अपील करता है कि कोरोना को लेकर किसी तरह के डर और घबराहट में कोई कदम उठाने की जरूरत नहीं है। अफवाहों में आकर सामानों की गैर जरूरी खरीद करने की जरूरत भी नहीं है। साफ सफाई रखें और भीड़ भाड़ से पर्याप्त दूरी बनाकर आप कोरोना से बचाव कर सकते हैं। गैर जरूरी यात्रा और हर वक्त हर तरह की स्वच्छता ही कोरोना के खात्मे का सबसे दमदार तरीका है। यानी सफाई रखें, सेहतमंद रहें।
तो सुबह के नौ बज गए और इस वक्त की प्राइम खबर के साथ मैं हाजिर हूं। बता दें आपको कि कोरोना के हालातों पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की पैनी नजर है। आज एक बार फिर से प्रधानमंत्री के साथ चर्चा से पहले मुख्यमंत्री पूरी समीक्षा करने वाले हैं। इसके साथ ही तबलीगी जमात के जो लोग हैं, तबलीगी समाज की जो जमात है, अब इतनी भारी पड़ रही है कि तमाम प्रशासनिक अमला उनकी धरपकड़ में जुट गया है। कहां कितने जमाती पकड़े गए और कितनों की जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है, इस पर भी हम बात करेंगे। हमारे साथ ग्राउंड जीरो से नॉन स्टॉप कवरेज कर रहे हैं हमारे जो रिपोर्टर्स हैं, वो हमारे साथ जुड़े हुए हैं। लगातार इन मुश्किल घड़ियों में भी वो आप तक हर एक अपडेट, हर एक न्यूज पहुंचा रहे हैं। इस पर हमारे साथ जुड़ेंगे। लेकिन इस बीच में एक बड़ी खबर आ रही है। वो बड़ी खबर यह है कि रामनवमी को लेकर बधाई दी गई। पीएम मोदी ने ट्वीट किया है। रामनवमी पर पीएम मोदी ने देशवासियों को बधाई दी है, शुभकामनाएं दी हैं। ट्वीट करके पीएम मोदी ने बधाई दी है और साथ ही साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी बधाई दी है देशवासियों को। रामनवमी का मौका है और भगवान राम की पूजा अर्चना की जाती है, लेकिन अयोध्या में इस वक्त स्थिति यह है कि वहां लॉकडाउन की वजह से सारे कार्यक्रम फिलहाल रद्द किए गए हैं। और देखिए, प्रधानमंत्री ने जो ट्वीट किया वो ये है कि रामनवमी के पावन अवसर पर समस्त देशवासियों को हार्दिक शुभकामनाएं, जय श्री राम भी साथ साथ लिखा है। और इसके साथ साथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी देशवासियों को रामनवमी की शुभकामनाएं दी हैं। और इस बार रामनवमी में लोग घरों से बाहर पूजा अर्चना तो नहीं कर पाएंगे, लेकिन देखिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आ, मंगल शुभकामनाएं दी हैं। हमारे आराध्य प्रभु श्री राम का जीवन चरित्र मानव जाति के लिए आदर्श है और हमें संयम, सत्य और शील जैसे सद्गुणों से परिपूरित होने का आशीष वो प्रदान करें। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी ट्वीट किया है। तो पीएम और सीएम ट्वीट करके रामनवमी पर उन्होंने ये अपने भाव व्यक्त किए हैं, सभी को शुभकामनाएं दी और साथ ही साथ नवमी के मौके पर उन्होंने ये भी कहा कि शक्ति मां भगवती सभी पर अपना आशीर्वाद बनाए रखें। तो शक्ति की अधिष्ठाती अधिष्ठात्री देवी मां भगवती इस चराचर जगत की आदिशक्ति हैं और आज वासंतिक नवरात्रि की नवमी तिथि पर नौ कन्याओं का पूजन मातृशक्ति के प्रति भारत की सनातन आस्था और सम्मान के भाव को ये प्रदर्शित करता है। सभी पर वो अपनी दृष्टि बनाए रखें। जय मां भगवती। तो दो ट्वीट मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किए। रामनवमी पर सभी को शुभकामनाएं और नवमी पर तो प्रधानमंत्री मोदी ने भी ट्वीट किया है। कोरोना को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की बैठक कुछ ही देर में शुरू होने वाली है। मुख्यमंत्री अपनी कोर टीम 11 के साथ कोरोना के इंतजामों के अलावा लॉकडाउन के हालातों पर समीक्षा करेंगे और उसके बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ सुबह 11 बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करने वाले हैं। आपको बता दें कि यूपी स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक अब तक 117 लोगों में कोरोना की पुष्टि हो चुकी है और दो लोगों की जान भी कोरोना ने ले ली है। आज जो स्वास्थ्य विभाग है उसने अपने जो डेटा है वो भी जारी किया है और इसके साथ साथ आज महत्वपूर्ण बैठक होने वाले, एक तो कोर टीम के साथ, कल भी प्रधान मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपनी कोर टीम के साथ टीम 11 के साथ एक बैठक की थी। उसके बाद कुछ महत्वपूर्ण दिशा निर्देश जारी किए गए थे, वो भी ABP Ganga ने आपको बताए थे। और आज एक बार फिर से बैठक है और टीम 11 के साथ प्रधानमंत्री मोदी के साथ जो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होने वाली है उससे ठीक पहले ही ये बैठक होने वाली है। इस टीम 11 के साथ आज की जो बैठक है इसमें क्या कुछ रहेगा, उसके बाद वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में क्या कुछ प्रधानमंत्री के सामने मुख्यमंत्री रख सकते हैं और इसके साथ साथ स्वास्थ्य विभाग ने जो डेटा जारी किया है, इन तमाम खबरों पर जानकारी देने के लिए शैलेश अरोड़ा हमारे संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं। इसके साथ साथ अन्य खबरों पर हमारे सहयोगी बलराम और नितिन भी हमारे साथ जुड़े हैं, उनके पास भी मैं जाऊंगा। लेकिन सबसे पहले शैलेश, आप दर्शकों को बताएं कि जो बैठक आज होने वाले हैं उन बैठकों के बारे में तो बताएं, लेकिन उससे पहले मैं आपसे आंकड़ा जानना चाहूंगा कि जो स्वास्थ्य विभाग का आंकड़ा है वो क्या है, उत्तर प्रदेश को लेकर कितने पॉजिटिव मरीज हैं, कितने कितनों की जान गई है, कौन क्रिटिकल सिचुएशन में, कंडीशन में इस वक्त है?
देखिए राजीव, अगर स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों की बात करते हैं तो कल शाम को जो साढ़े चार बजे आंकड़ा जारी किया गया उसमें 116 लोग कोरोना पॉजिटिव बताए गए हैं पूरे उत्तर प्रदेश में। और इसके बाद कल रात में लखनऊ से एक मरीज और बढ़ा है। जो मरीज की अगर बात की जाए तो जो लखनऊ में सबसे पहली महिला चिकित्सक कोरोना पॉजिटिव पाई गई थी, भर्ती की गई थी, उसके ससुर को अब कोरोना पॉजिटिव हुआ है। इससे पहले दो दिन पहले की बात है कि उस महिला की सास में कोरोना पॉजिटिव मिला था और अब उनके ससुर में भी कोरोना पॉजिटिव मिला है। तो 117 मामले तो ये लिखा पढ़ी के हो जाते हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए तो दो मौतें अब तक उत्तर प्रदेश में कोरोना के चलते हो चुकी हैं, जिसमें एक वृद्ध और एक युवक जो है 25 वर्षीय वो भी शामिल है बस्ती का।
एक मौत जो है वो मेरठ में है। बहरहाल आज मुख्यमंत्री जो हैं वो टीम इलेवन के साथ एक बार फिर अपनी बैठक करेंगे और लगातार मुख्यमंत्री जो है, क्योंकि देखिए निश्चित रूप से कोरोना की जो समस्या है ये बहुत ही गंभीर है और सबको बचाना है तो मुख्यमंत्री भी, क्योंकि प्रदेश के राजा हैं, तो अपनी भूमिका निभाते हुए वो लगातार इसे लेकर बैठक भी कर रहे हैं और एक्शन भी हो रहा है। रोजाना 11 बजे दिन में उनकी बैठक होती है अपनी टीम 11 के साथ, लेकिन आज 11 बजे प्रधानमंत्री के साथ मुख्यमंत्री की वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होनी है। इसी वजह से टीम 11 की जो बैठक होगी वो सुबह 10 बजे से होगी। इसके अलावा अगर बात की जाए तो मुख्यमंत्री की तरफ से एक और एक्शन कल लिया गया है कि पहले नोएडा के जो डीएम थे बीएन सिंह, उनको हटाया गया था और उसके बाद में कल रात में नोएडा के सीएमओ को भी हटा दिया गया है और फिलहाल वहां पर एपी चतुर्वेदी, डॉक्टर एपी चतुर्वेदी को जिम्मेदारी दी गई है नोएडा के सीएमओ की।
बिल्कुल, ये तबादले और नियुक्तियों का जो सिलसिला ये भी साथ साथ चल रहा है।
तो लगातार बैठकें भी हो रही हैं।
शैलेश, अब जो टीम इलेवन की बैठक है आज मुख्यमंत्री की, वो लगभग कितनी देर बाद शुरू होगी? क्योंकि टीम इलेवन के साथ कल भी मुख्यमंत्री ने एक बैठक की थी, उसमें भी दिशा निर्देश जारी हुए थे, तो आज फिर से उनके साथ बैठक है, इस पर क्या कुछ, इस बैठक में क्या कुछ होगा?
देखिए राजीव, 10 बजे से ये बैठक शुरू होनी है मुख्यमंत्री आवास पे और जो मुख्य इस समय इस बैठक का जो एजेंडा है वो सिर्फ एक है कि कैसे इस कोरोना को मात देनी है, कैसे लोगों की जान की सुरक्षा करनी है, कैसे हालात में सुधार लाना है, यही एक एजेंडा है। और जब से नोएडा के मामले बढ़े हैं तब से नोएडा के मेरठ के तो कहीं ना कहीं एक चुनौती सरकार के सामने भी आ गई कि कैसे हालात को और काबू करें। लगातार ये कहा जा रहा है कि जनता इसमें सहयोग करे, लेकिन कुछ ऐसा होता है कि जिसके बाद सरकार के सामने और जनता दोनों के सामने मुश्किलें खड़ी हो जाती हैं। पहले नोएडा में एक कंपनी की वजह से हालात बिगड़े और उसके बाद अगर बात की जाए तो अब जो तबलीगी मस्जिद का मामला है उसकी वजह से हालात जो हैं वो बिगड़े हुए हैं कहीं ना कहीं और एक डर का माहौल भी बना हुआ है लोगों में भी। तो लगातार मुख्यमंत्री इसको लेकर बैठक कर रहे हैं। आज जो बैठक होगी उसमें भी इस चीज को लेकर समीक्षा की जाएगी कि जो तबलीगी मस्जिद से जुड़े हुए लोग थे, क्योंकि उत्तर प्रदेश में भी करीब एक सौ सत्तावन लोगों की लिस्टिंग हुई थी और इन लोगों की अगर एक सौ सत्तावन से संख्या बताया जा रहा है, कुछ बढ़ी भी थी बाद में, तो इन लोगों के बारे में जानकारी लेंगे कि उनकी रिपोर्ट्स को लेकर मुख्यमंत्री डिस्कस करेंगे, क्योंकि इस टीम 11 में उनके प्रमुख सचिव, स्वास्थ्य प्रमुख सचिव चिकित्सा शिक्षा, इसके अलावा बाकी कई अधिकारी शामिल होते हैं। कानून व्यवस्था को लेकर बात होगी, लॉकडाउन के क्या हालात हैं इन पर बात होगी, राहत सामग्री का वितरण जो है, क्योंकि ये एक बड़ा चैलेंज है कि कोई भूखा ना सोए, कोई प्यासा ना रहे, तो हर किसी तक खाना पहुंचता रहे इस लॉकडाउन में, इसको लेकर समीक्षा की।
हम्म ठीक है, यानी कि प्रधानमंत्री के समक्ष जो अपनी बातें रखेंगे उससे पहले वो जानेंगे कि स्थितियां धरातल पर कितनी अच्छी हैं, चाहे वो लॉकडाउन की स्थिति हो, चाहे वो अनाज लोगों तक पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा है, लॉकडाउन का लोग कितना पालन करें, इससे जुड़े हुए जो तमाम चीजें उनसे जानेंगे। शैलेश, आप हमारे साथ बने रहें। इस बीच में एक बड़ी खबर आ रही है, वो जौनपुर से आ रही है कि 12 जमातियों पर केस दर्ज किया गया है। जौनपुर से ये बड़ी खबर आपको दे दें, लॉकडाउन उल्लंघन पर कार्रवाई की गई, 12 जमातियों पर केस दर्ज किया गया है।
मदरसे से पुलिस ने ये बारह जमाती पकड़े हैं और ये जमाती मेरठ के रहने वाले, सभी जमाती मेरठ के रहने वाले हैं। और हमारे संवाददाता बलराम भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, उस पर और ज्यादा जानकारी देंगे। बलराम, बताइए दर्शकों को कि ये बारह जमाती किस तरह से लॉकडाउन का उल्लंघन कर रहे थे, अब जो केस दर्ज किया गया इन पे।
देखिए राजीव, लगातार जो जमाती हैं, जो निजामुद्दीन के मरकज से आए हुए हैं, लगातार प्रशासन उनको टारगेट बनाए हुए है कि ताकि उनको जल्द से जल्द क्वारंटाइन किया जाए, क्योंकि ये संक्रमण ऐसा है कि संपर्क से तत्काल बढ़ता है। तो इसकी जो चैन है उसको कहीं ना कहीं प्रशासन तोड़ने का प्रयास कर रहा है और इसी सिलसिले में जो पुलिस है उसको सख्त आदेश हैं कि इन लोगों को चिन्हित करें और तत्काल जैसे ही पता चले इनको क्वारंटाइन किया जाए। और यही वजह है कि 12 लोगों को क्वारंटाइन किया गया है और ये भी प्रशासन ने कहा है कि आपने आकर के प्रशासन के सामने नहीं बताया कि हम लोग यहाँ पर मौजूद हैं, तो कहीं ना कहीं आपने जो कानून है उसका उल्लंघन किया है। और यही वजह है कि इन 12 जमातियों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है और ये मैसेज दिया गया है जो वहाँ के लोग हैं, जो संभ्रांत लोग हैं, जो मुअज्जिज लोग हैं, उनसे भी अपील प्रशासन कर रहा है कि जो भी जमाती अगर आपकी जानकारी में है, यहाँ पर आए हैं या ठहरे हुए हैं, तो उनकी तत्काल जानकारी प्रशासन को दी जाए ताकि उन्हें जल्द से जल्द क्वारंटाइन किया जाए और उनका जो सैंपल है वो भेजा जाए ताकि ये स्पष्ट हो सके कि ये Coronavirus के संक्रमित मरीज हैं या नहीं हैं, क्योंकि उनके संपर्क में जो लोग आएंगे वो भी इससे इफेक्ट होंगे। तो कहीं ना कहीं अब प्रशासन लगातार राजीव इस पर काम कर रहा है। अगर हम बात करें मेरठ की, तो मेरठ में फिलहाल 14 पहले क्वारंटाइन किए गए थे। इसके अलावा 9 की कल जो जमाती थे उनके सैंपल टेस्ट आए हैं, जिसमें से एक जमाती का पॉजिटिव आया है और वो इंडोनेशिया का रहने वाला है, माज महज 20 वर्ष उसकी उम्र है। तो कहीं ना कहीं अब मेरठ प्रशासन को भी ये चिंता होने लगी कि एक जमाती का जो कोरोना पॉजिटिव रिजल्ट आया है उससे कहीं ना कहीं अब कितने लोग इफेक्ट हुए होंगे, वो किस-किस से मिला है, ये भी अब स्वास्थ्य महकमे के लिए काफ़ी चिंता का विषय है। और यही वजह है कि लगातार प्रशासन अब जो जमाती हैं उनकी शिनाख्त में लगा हुआ है। उनके लिए प्रशासन लगातार लोगों से अपील भी कर रहा है, जो शहर काजी हैं उनसे भी अपील की है कि अगर आपको कहीं भी जानकारी मिले कि जो जमाती हैं कि वो आए हैं।
क्या क्या प्रशासन के पास बलराम वहां पर एग्जैक्ट फिगर है कि कितने जमाती यहां पर आए? क्योंकि बहुत सारे जमाती ऐसे हैं जो बाहर ही नहीं निकल रहे हैं, वो बता ही नहीं रहे हैं कि वो निजामुद्दीन से वो कराएं, उन्हें शायद बताने में भी कोई आपत्ति है। आप आप बता रहे इस बीच में एक जानकारी दर्शकों को देने में, उसके बाद मैं आप ही के पास आ रहा हूं, और वो ये है कि धरपकड़ लगातार जारी है, पुलिस धरपकड़ कर रही है ऐसे लोगों की जो निजामुद्दीन से होकर आए जमाती जो है। आंकड़ों के अगर हम माने तो एक मार्च के बाद, एक मार्च के बाद उत्तर प्रदेश के करीब पांच सौ उनहत्तर जमाती दिल्ली के कार्यक्रम में शामिल हुए। ये कुछ डेटा है, पांच सौ उनहत्तर जमाती कार्यक्रम में शामिल हुए थे।
अब पुलिस इन्हें ढूंढ रही है, उसके बाद इन्हें क्वारंटीन किया जाएगा। इस बीच में मेरठ के सरधना में पकड़े गए एक जमाती की जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई, जैसा कि हमारे संवाददाता बलराम ने भी अभी बताया कि एक पॉजिटिव आया जो कि इंडोनेशिया के रहने वाला है और उम्र उसकी महज 20 साल के करीब है। बहरहाल निजामुद्दीन के मरकज में शामिल हुए थे। हालांकि बाकी आठ लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। तो उधर ताजनगरी आगरा में पकड़े गए सौ से ज्यादा जमातियों की जांच रिपोर्ट आने वाली है। बलराम, मैं आपके पास आऊं उसके पहले मैं आगरा नितिन का रुख करना चाहूंगा। नितिन, यहां पर भी बहुत सारे जमाती आए जो निजामुद्दीन में पहुंचे थे, मरकज में थे। लगभग कितने लोग यहां पर, कितने लोग पॉजिटिव मिले हैं? वो जमाती कितने पॉजिटिव हैं?
देखिए राजीव, जिस तरह से निजामुद्दीन मरकज़ के तबलीगी जमात से जिस तरह से पूरे देश में जो जमाती फैल गए हैं, उसके बाद आगरा में भी धरपकड़ की कार्रवाई शुरू हुई। आठ मस्जिदों में सौ से ज़्यादा, जो हमारे पास रिटर्न में फिगर है वो 103 का है, लेकिन कुछ और लोगों को भी पुलिस लगातार उन पर एक्शन, उनको काबू में लेने की कोशिश कर रही है जो इधर उधर छिपे हुए हैं। तो सौ से ज़्यादा जमातियों को इंस्टीट्यूशनल क्वारंटीन किया गया है और आगरा के सिकंदर थाना क्षेत्र में उनको रखा गया है और अट्ठाईस उनमें से वो जमाती हैं जो अलग अलग तारीखों पर निज़ामुद्दीन मरकज़ से वो निकलकर वो आगरा पहुंचे हैं। तो ऐसे में सबसे पहले उनका सैंपल लिया गया है, उनकी जो रिपोर्ट है वो आज शाम तक आ जाएगी। केजीएमयू भेजी गई है लखनऊ और वहाँ से स्पष्ट हो पाएगा कि कितने लोग संक्रमित हैं, कितने लोग संदिग्ध हैं या, या उनको कोरोना है या नहीं, ये सारी चीज़ें स्पष्ट हो पाएंगी। कुल मिला के उन एक सौ से ज़्यादा में से जो अट्ठाईस हैं जो निज़ामुद्दीन मरकज़ से खासकर लौटे हैं, उनको एक दूसरी जगह रख दिया गया है। इसके साथ ही जो अंदर से खबर आ रही है कि इनके काफ़ी ज़्यादा नखरे देखने को मिल रहे हैं। कल जब हम वहाँ उसी रिसोर्ट के बाहर जब रिपोर्ट कर रहे थे तो वहाँ जो सुरक्षा में तैनात जो पुलिसकर्मी हैं उनका कहना है कि लगातार वो अननेसेसरी कई सारी डिमांड कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हमको यहाँ क्यों रखा गया है। तो ऐसे में कुल मिला के कहा जाए कि देश में और दुनिया में जिस तरह से ये एक बहुत ही खतरनाक बीमारी फैली हुई है और उस बीमारी में एक तरफ तो तबलीगी जमात से जुड़े हुए लोगों ने पहले नियमों को तोड़ा, उसकी धज्जियाँ उड़ाई और उसकी वजह से आज जो सरकार को तमाम दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है, लगातार तमाम लोग इससे प्रभावित हुए हैं। संक्रमण के बाद लोगों की मौत भी हुई, कई सारे उसी मरकज़ से जुड़े हुए लोगों की मौत हुई है। और ऐसे में अगर निज़ामुद्दीन मरकज़ से लौटे हुए लोग और तबलीगी जमात से जुड़े हुए लोग जिनको आगरा में रखा गया है, अगर वो प्रशासन का सहयोग नहीं करेंगे, अननेसेसरी डिमांड्स करेंगे या तमाम चीज़ों की नखरेबाजी करेंगे, तो कुल मिला के इससे कहीं ना कहीं ये जो बीमारी है उसमें प्रशासन का सहयोग नहीं हो पाएगा।
हम्म इसमें कोई दो राय नहीं नितिन कि ये उसी बीमारी को बल दे रहे हैं अगर सहयोग नहीं कर रहे हैं, अगर नखरेबाजी कर रहे हैं।
और ऐसे में जो संकेत मिले।
ये ये भी दर्शाता है कि कितना जरूरी हो गया है कि धार्मिक पढ़ाई के साथ साथ अब वैज्ञानिक सोच भी उनके भीतर पैदा की जाए। हमारे संवाददाता लगातार हमारे साथ बने हुए हैं, लेकिन एक तरफ जमातियों की धरपकड़ जारी है तो दूसरी तरफ नमाजी लगातार कोरोना का उल्लंघन करते जा रहे हैं। धार्मिक स्थल पर भीड़ के लिए मना तो कर दिया गया, लेकिन अब कुछ अलग ही तस्वीरें सामने आ रही। नोएडा के सेक्टर 16 की झुग्गी झोपड़ी से नमाज पढ़ने का एक वीडियो सामने आया है जो हमने आपके सामने रख भी दिया है।
सोशल डिस्टेंसिंग, Coronavirus, कहीं से कुछ लगता है आपको कि यहाँ पर किसी तरह के एहतियात बरता गया है? छत पर हैं ये लोग और करीब सौ से ज्यादा बताए जा रहे हैं, एक साथ नमाज पढ़ते हुए नजर आ रहे हैं।
हाँ।
इसके बाद सेक्टर 20 थाने में पुलिस ने केस दर्ज कर लिया है, लेकिन ये लापरवाही वाकई ज्यादा भारी पड़ सकती है और इसीलिए हम कर रहे हैं कि वैज्ञानिक सोच बहुत ज्यादा जरूरी है।
क्या बन रही? तो नीचे जाके बोल दे आए हुए नीचे नीचे आए हुए हैं पुलिस वाले।
तो धरपकड़ लगातार दिए जो है की जा रही है। दूसरी तरफ इस तरह की तस्वीरें भी इस बीच में आ रहे हैं। मैं शैलेश अब आपके पास आना चाहूंगा, ये जो तस्वीरें हम देख रहे हैं, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सख्ती दिख रही है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कल बैठक ली, उसके बाद और तेजी देखने को मिली, लेकिन जमाती अब भी बाहर नहीं आ रहे हैं। तो ऐसे में और किस तरह और कितनी तेजी इसमें दिखाई जाएगी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि जितना जल्दी हो सके इस चेन को तोड़ना है और इनको डिटेक्ट, इनको पकड़ना है, इनको आइसोलेशन में रखना है ताकि और लोगों तक ये संक्रमण ना फैले। तो क्या किसी और तरह की तेजी, क्योंकि बहुत सारे जमाती अभी ऐसे हैं जो छुपे हुए हैं, वो बाहर नहीं आ रहे हैं।
राजीव, निश्चित रूप से देखिए, मुख्यमंत्री हो या पूरा सिस्टम हो, वो इसे प्रायोरिटी पर लेकर इस समय उन जमातियों की तलाश में लगा हुआ है। लेकिन जो बहुत से ऐसे जमाती हैं जो खुद अभी सामने नहीं आ रहे हैं और ये निश्चित रूप से एक बहुत ही चिंता का विषय है। उनको भी ये समझना होगा, उनसे अपील की जा रही है कि आप बाहर आइए, आपका टेस्ट कराया जाएगा, अगर समस्या है तो इलाज कराया जाएगा, डरने की जरूरत नहीं है। लेकिन उनका इस तरह से छुप कर बैठना ना सिर्फ उनकी जान के लिए खतरा है, बल्कि समाज में जो भी उनके आसपास लोग आएंगे उनकी जान के लिए भी खतरा बनेगा, ये उन्हें समझना होगा। लेकिन आ, क्योंकि वो छुप कर बैठे हैं, ऐसे में सरकार के पास या सिस्टम के पास कोई जादू की छड़ी नहीं हो सकती जिससे तुरंत किसी को भी ढूंढ निकाला जाए। एक सिस्टम है ट्रैकिंग करने का कि कौन किसके टच में आया। इस माध्यम से तो जाहिर सी बात है अगर खुद सामने निकल कर नहीं आएंगे, लोग छुप कर बैठेंगे तो उनकी ट्रैकिंग में कुछ समय अधिक लगेगा। तो ऐसे में सबसे पहले जो जमाती वहां पर शामिल हुए थे उनको पहल करनी होगी, उनको बाहर निकलना होगा, समझदारी का परिचय देना होगा, क्योंकि खतरा जो है वो कोरोना से ज़्यादा उन शिक्षित लोगों से है जो शिक्षित होने के बावजूद कह सकते हैं अनपढ़ों जैसी, जाहिलों जैसी हरकतें कर रहे हैं, छुप कर बैठे हैं कहीं पर भी और समाज को खतरा दे रहे हैं। तो उनको बाहर आना होगा। कुछ लोगों को जो इस तरह से है, डरने की जरूरत नहीं है।
बिल्कुल, इसमें इसमें कोई दो राय नहीं, इसमें कोई दो राय नहीं है। यहाँ पर बात सिर्फ धर्मों की नहीं, यहाँ पर हमें सचेत होने की जरूरत है कि Coronavirus धर्म देखकर नहीं आता।
सरकार अपील कर रही है कि आप बाहर आइए।
देखिए, रामनवमी है, उस त्योहार को कोई नहीं मना रहा है, उसके बाद भी नमाज अता की जा रही है, नमाज घर में भी अता की जा सकती है, उससे आपको कोई रोक नहीं रहा है, लेकिन उसके बाद भी बाहर आकर एक बड़ी संख्या में एकजुट होकर, क्या ये सही है ऐसे वक्त में? बलराम आपके पास आना चाहूंगा, तस्वीरें भी आपने देखी, पुलिस का रिएक्शन देखी, लेकिन इसी तरह मैं एक और चीज जो आपसे जानना चाहूंगा वो ये है कि सरकार के पास डेटा है कि कितने लोग आए, वो डेटा सरकार खुद बता रही है कितने लोग हैं। अब क्या दिक्कत सरकार को आ रही है, प्रशासन को क्या दिक्कत आ रही है उन लोगों को पकड़ पाने में? क्यों वो जमाती अभी भी इधर उधर हैं, वो बाहर नहीं आए हैं या प्रशासन को पकड़ नहीं पाया, क्या दिक्कतें पेश आ रही हैं?
देखिए राजीव, जो आंकड़े प्रशासन या सरकार के पास हैं वो एक सौ सत्तावन लोगों को बताया जा रहा है कि उत्तर प्रदेश से ये निजामुद्दीन के मरकज में गए थे तबलीगी जमात में।
हम्म।
लेकिन अब जैसे आप देखिए कि जो सरकारी आंकड़े हैं उसमें ये बताया गया कि मेरठ से 8 लोग गए थे और 28 लोग करीब मुजफ्फरनगर से गए थे।
हम्म।
तो जो आंकड़े दिए जा रहे हैं, अब जैसे आप अभी देखिए, अभी आपने बताया कि 12 लोगों को मस्जिद से प्रशासन ने लेकर के उनको क्वारंटाइन किया है, तो कहीं ना कहीं जो आंकड़े हैं वो अब मिसमैच हो रहे हैं।
हम्म।
और यही वजह है कि जो एलआईयू से इनपुट मिला है मेरठ जोन को, वो बताया गया है कमिश्नर को कि लगभग चौदह लोग जो मेरठ जोन में हैं वो निजामुद्दीन मरकज से यहाँ पर आए हुए हैं। लगभग 300 के करीब मेरठ में है, 400 के करीब सहारनपुर में है और यही आंकड़ा लगभग 280 के करीब मुजफ्फरनगर बताया जा रहा है। तो पूरे जोन में अगर कहा जाए तो चौदह लोगों के आने का इनपुट प्रशासन को मिला है जो जमाती हैं। यही वजह है कि 19 एफआईआर जमातियों के खिलाफ मेरठ में दर्ज हुई है, 9 एफआईआर हापुड़ में दर्ज हुई है और 11 एफआईआर बुलंदशहर में दर्ज हुई है जमातियों के खिलाफ।
हम्म।
और प्रशासन लगातार जो इनपुट्स मिल रहे हैं एलआईयू की तरफ से और जो खुफिया तंत्र की तरफ से, उस पर काम कर रहा है। और यही वजह है कि आप देखिए, पहले 14 जमातियों को पुलिस ने क्वारंटाइन किया, उसके बाद 9 जमातियों को क्वारंटाइन किया और लगातार जो इनपुट्स मिल रहे हैं प्रशासन को उस पर काम किया जा रहा है। और इसके अलावा प्रशासन लगातार जो मुअज्जिज लोग हैं, जो मौलाना हैं, जो शहर काजी हैं, उनसे भी अपील कर रहा है कि ये संक्रमण ऐसा है कि जहां पर ये लोग रहेंगे, अगर इससे इफेक्टेड हैं तो वो वहां पर भी इफेक्ट करेंगे लोगों को।
जी।
तो लिहाजा प्रशासन को बताया जाए और जल्द से जल्द उनको उपचार दिया जाए, क्योंकि उन्हें भी उपचार की जरूरत है अगर इस संक्रमण से वो पीड़ित हैं तो।
बिल्कुल बिल्कुल ये जिम्मेदारी भी बनती है बलराम आपकी। प्रशासन के पास जो भी इनपुट आ रहा है, खासतौर पर इस सिलसिले में कि कौन जमाती कहाँ हिस्सा लिया, कोरोना पॉजिटिव संदिग्ध कौन हो सकता है, इस बारे में चूंकि लोग भी उनसे फिर सजग रहेंगे ना।
और इसके अलावा।
बलराम, नितिन और शैलेश, आपका इस तमाम जानकारी के लिए धन्यवाद। तो प्रशासन की ही जिम्मेदारी बनती है कि वो लोगों को इस बारे में बताए कि क्या इनपुट्स उनके पास में है, कितने लोग उस जमात का हिस्सा थे और वो कहां कहां पर हो सकते हैं, ताकि लोग अपने अपने स्तर पर कम से कम सतर्क रहें। एक छोटे से ब्रेक के लिए रुक रहे हैं। ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है और अब एक बड़ी खबर आपको बिजनौर से देते हैं, जहां पर जेल से छूटे सत्तर बंदी। जी हां, सत्तर बंदी जेल से छूटे हैं। आठ हफ्तों के लिए इनको अंतरिम जमानत मिली है। शासन की तरफ से इन बंदियों को राहत मिली है। इस वक्त एक बहुत बड़ी खबर आपको दे रहे हैं, सत्तर बंदी बिजनौर जेल से छूटे हैं और इनको आठ हफ्तों के लिए ये जमानत मिली है, अंतरिम जमानत मिली है और शासन की तरफ से ही इन बंदियों को ये राहत मिली है, अंतरिम जमानत इनको दी गई है। संभवतः इस तरह की बातें भी थी, इस तरह की खबरें भी थी कि आ, कुछ बंदियों को जो कि जिन जो बहुत गंभीर केसेस में बंद नहीं है, उनको अंतरिम जमानत दी जा सकती है जब तक कोरोना का ये कहर कम नहीं हो जाता। और इस बीच में बिजनौर जेल से ये छोड़ दिए गए हैं, अंतरिम जमानत एक तरीके से इनको दे दी गई है। तो इस बुलेटिन में इतना ही, लेकिन एक खास जानकारी आप सभी के लिए। आपके दोस्त, रिश्तेदार जो अभी तक उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड की पहचान बन चुके ABP Ganga को नहीं देख पा रहे थे, उनके लिए ABP Ganga आपसे उपलब्ध हो गया है फ्री डिश पर, यानी कि अब आप फ्री डिश के जरिए मुफ्त में देख सकते हैं अपना पसंदीदा चैनल ABP Ganga, क्योंकि सिर्फ इसी चैनल पर आपको मिलती हैं खबरें जो सीधे आपसे जुड़ी हैं और जिनका अंदाज होता है बिल्कुल आपकी जुबान में। इसीलिए हमारा मूल मंत्र है, खबर आपकी, जुबान आपकी।